हेलो एवरिवन वेलकम टू दरो श्टैक और आज हम आपको बताने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा लेटेस्ट फॉन ओपो एफिफिटी थी के बारे में तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके फीचर स्पेशिफिकेशन इसके प्राइस और क्या यह आपके लिए कंपेटिबल है तो बने रही है मेरे साथ इस वीडियो में एंड तक अपो इंडिया इंडियन मार्केट में एयर ट्वंटी ट्वंटी का लेटेस्ट फॉन ओपो एफिफिटी थी ट्वंटी मॉडल लांच करने जा रहा है 25 अगस्त को ओपो कंपनी के डिजिटल प्लेटफ है ओपो के इस फॉन में जो पहला वेरियंट आता है उसमें 4GB RAM और 64GB internal storage मिलता है यह फॉन दो कलर कंबिनेशन के साथ मिलता है इसमें पहला electric black और दूसरा fancy blue है ओपो A53 2020 Qualcomm Snapdragon 460 processor के साथ लांच होने वाला ओपो का पहला फॉन होगा जिसमें microSD card के लिए slot भी मुजूद होग ओपो A53 की camera की बात करें तो इसमें 60MP primary camera के साथ 2MP के साथ 2 camera sensor दिये गए हैं यानि 3 camera setup के साथ 16MP का selfie camera भी मिलता है 6.5 inch का HD plus pixel का resolution display भी मिलता है वहीं अगर बात करें इस phone की battery और performance के बारे में तो ये phone 5000 mh की बैटरी इन battery के साथ 18W की fast charging support करता है USB type C charging port के साथ finger print sensor भी इस phone में in 3.5 mm का headphone jack भी इस phone में दिया गया है इस phone में security के लिए back panel पर fingerprint sensor है इसके अलावा 4G LTE Wi-Fi Bluetooth GPS 3.5 mm audio jack दिया गया है अब अगर बात करें इस phone के price के बारे में तो भारत में Oppo का phone 25 अगस्त को launch होने जा रहा है ऐसे में इसकी कीमत पर कई अंदाजे लगाए जा रहे हैं लेकिन Oppo 99,000 थी यानि भारतिया रुपे के हिसाब से 12,700 के करीब होगा तो इस यह में अंदाजा लगा सकते हैं इसकी कीमत इसके आसपास ही होगी इस लोगों को कहना है इस phone की कीमत 13,990 रुपे भी है लेकिन या भी पूरी तरह से क्लियर नहीं है वीडियो से रिलेटिड कोई क्व हुआ हुआ है